नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका, मैं हूँ आपके साथ जोत्रिश गुरू शिरो मनी सचिप मित्रो कैसी है आपके नक्षत्रों की चाल, कौन-कौन से ग्रह अपना राशी परिवर्दन कर रहे हैं, कौन से नक्षत्र भी अपनी चाल चल रहे हैं, आपको बताएंगे आज के देनिक राशी बन में मेश राशी, रिष्टों में प्रेम पहले से अधिक हो जाएगा, अपना पैसा आप बहुत समाल कर रखी, गुम हो सकता है, घर में समय जरूर दें, एक दूसरे का सहयोग करें, शुबरंग है नारंगी, आज अपने पित्रों के नाम से जरूत मन व्यक्ति को दान अवश्य करिए, व्रशब राशी, अचानक खर्च बढ़ने से गुस्सा बढ़ सकता है, परिवार में दूरी हो सकती है, व्यापार में कोई पैसा न लगा है, शुबरंग है आस्मानी, आज उपाई के तौर पर भगवान सूरिय को तांबे के लोटे से जल अवश्यर पित करें, मिथुन राशी, शेयर मार्किट से आज नुकसान हो सकता है, नोकरी का आपको नया आवसर मिलेगा, घर की सफाई पर ध्यान दीजिए, शुबरंग है आपके लिए जामुनी, आज हरी मुम का दान जरूर करें करकराशी, अचानक नोकरी में प्रमोशन हो सकता है, संतान की भी तरक्की होगी, परिवार में शांती बनाए रखिए, शुबरंग है कत्थई, आज अन, वस्त्र का दान करना है, और मिठाई का भी दान आप जरूर करिए सिंग राशी, आज जीविका में, नोकरी में, व्यापार में परिवर्तन बहुत सोच समझ कर करना है, किसी उच्च अधिकारी से आपका मिलना होगा और लाब भी होगा, उधार दिया हुआ पैसा कहीं न कहीं आज फच सकता है, शुबरंग है आपके लिलाल, आज उपाए क कन्यराशी, पिता की सिहत का ध्यान रखे, संतान के कारण थुड़ा चिंता रहे, मिहमान आने का योग है, शुबरंग है गुलाबी, आज उपाए क्या है, आज रोली का तिलक करिए भगवान गणेश को, उसके बाद आप किसी भी कारे के लिए जाएए, सपल होगे, तुल प्रिश्चिक राशी, साजेदारी में आज बड़ा परिवर्तन होगा, सेहत में उतार चड़ाओ भी होगा, धन खर्च बहुत सोच समझ कर करिएगा, वरना शाम तक बहुत पस्ताएंगे, शुबरंग है लाल, आज उपाए क्या करना है, सुबह के समय योग करें, शाम के स शिवाले में दीपक जरूर चलाएं, धनूराशी, रुके हुए कारे में सफलता मिलेगी, सेहत का ध्यान रखना होगा, धन प्राप्ती हो सकती है, शुबरंग है पीला, आज पीली मिठाई का दान कर दीजिए, आप अच्छा महसूस करेंगे, मकर राशी, आज पित्त के र पारजाब अवश्य करें, कुम्राशी, संपत्ती के वादविवात आज खत्म होने जा रहे हैं, मित्रों से कही न कहीं जो वादविवात थे वो भी खत्म होंगे, रुका हुए पैसा भी आपको मिल सकता है, शुबरंग होगा आपके लिए हरा, आज उपाय क्या करना है, च उपाय के तौर पर थोड़ा सा पीला चंदर भगवान विश्नु को अर्पित करिए, और फिर आप तिलक करके घर से बाहर जाईए, हर कारिय में आप सफल होंगे। तो मित्रो ये तो था आज का देनिक राशीपल, कल के देनिक राशीपल को लेकर इसी मंच के माध्यम से आपके समक्षाजे रोंगे, देजिए मुझे एजाज़त, तमस्कार।